स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का exam Guruji by Arvind sir YouTube channel में। उत्तर प्रदेश Police Constable 60,244 पदों के लिए मेंटल एप्टीट्यूड या मानसिक अभिरुचि की आज की हमारी ये लास्ट क्लास है। इसके पहले के सभी क्लासेस को देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। उत्तर प्रदेश Police Constable मानसिक अभिरुचि के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। मेरे प्यारे भाई, ये एक ऐसा इंपॉर्टेंट या ट्रेंडिंग टॉपिक है जिससे एग्जाम में सवाल पूछा ही जाएगा। अगर आप अभी लेटेस्ट का एग्जाम देखो जो 17 और 18 फरवरी को चार पालियों में हुआ है, उसके अगर आप एग्जाम्स को देखो तो मेरे प्यारे भाई उस एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए अगर मैं बात करूँ तो कुल मिलाकर के बावन सवाल आपके पूछे गए थे। बावन सवाल जो हैं आपके चारों पालियों में पूछे गए थे। तो अगर देखा जाए तो तेरह सवाल आपके एक पाली में आते हैं और तेरह सवाल का मतलब हो गया पूरे छब्बीस नंबर। और छब्बीस नंबर का मतलब आपके सिलेक्शन लिस्ट में आने में कितना ज़्यादा मायने है वो आप खुद जानते हैं। पॉइंट का मतलब बहुत होता है, वो तो छब्बीस नंबर है। इस वजह से गाइज जो आपके मेंटल एप्टीट्यूड है या मानसिक अभिरुचि है, आप इसे एक बार ज़रूर कंप्लीट कर लीजिएगा। ये जो टॉपिक आप देख पा रहे हैं, मैं एक बार आज जो है आपका क्लैरिटी से बता देता हूँ। टॉपिक आपका जो है वो देख लीजिए, पब्लिक इंटरेस्ट यानी जनहित, ये मैंने कंप्लीट करवा दिया है। लॉ एंड आर्डर यानी कानून एवं शांति व्यवस्था, ये भी कंप्लीट हो चुका है। कम्युनल हारमोनी यानी सांप्रदायिक सद्भाव, ये भी कंप्लीट हो चुका है। क्राइम कंट्रोल यानी अपराध नियंत्रण, ये भी कंप्लीट हो चुका है। रूल ऑफ लॉ यानी विधि का शासन, ये भी कंप्लीट हो गया है। एबिलिटी ऑफ एडॉप्टेबिलिटी यानी अनुकूलन की क्षमता, ये भी कंप्लीट हो गया है। प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन बेसिक लेवल, व्यावसायिक सूचना बेसिक स्तर की, ये भी कंप्लीट हो गया है। पुलिस सिस्टम, पुलिस प्रणाली, ये भी कंप्लीट हो गया है। इसके अलावा जो contemporary police issue and law and order यानी कि समकालीन पुलिस मुद्दे एवं कानून व्यवस्था, ये भी कंप्लीट हो गया है। इंटरेस्ट इन प्रोफेशन, व्यवसाय के प्रति रुचि, ये भी कंप्लीट हो गया है। मेंटल टफनेस यानी मानसिक दृढ़ता, ये भी कंप्लीट हो गया है। इसके अलावा sensitivity towards minorities and under privileged यानी अल्पसंख्यकों एवं अल्प अधिकार वालों के प्रति संवेदनशीलता, ये भी कंप्लीट हो चुका है। आज का अपना जो टॉपिक है वो है जेंडर सेंसिटिविटी यानी लैंगिक संवेदनशीलता, जो कि मेंटल एप्टीट्यूड या मानसिक अभिरुचि का लास्ट सवाल है या लास्ट टॉपिक है। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट टॉपिक को। ये आज की हमारी टॉपिक जो है थोड़ी लंबी भी है क्योंकि इसमें कुछ मैं आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा पॉइंट्स एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताने वाला हूँ और नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी ज़्यादा हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले भाई निवेदन है, अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है तो गाइस एक केवल क्लिक करने की बात है, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। दिल की गहराई से वीडियो को जब आप लाइक करते हो तो मुझे अंदर से और भी ऊर्जा मिल पाती है और मैं आपके लिए और भी बेहतरीन वीडियोस लाने की कोशिश कर पाता हूँ, क्योंकि तब मुझे अंदर से मोटिवेशन मिलता रहता है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने से बेनिफिट ये है कि जब भी कोई क्लास होगी नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करेगा। चलिए शुरुआत करते हैं जेंडर सेंसिटिविटी यानी कि लैंगिक संवेदनशीलता। समझने की कोशिश कीजिएगा, लैंगिक संवेदनशीलता का तात्पर्य क्या है।
स्त्री पुरुष के बीच बिना भेदभाव के सही आचरण, सभ्य समाज के लिए लैंगिक संवेदनशीलता सामाजिक विकास का अति आवश्यक अवयव माना गया है। भारत अपनी गौरवशाली इतिहास, परंपरा तथा संस्कृति के लिए पूरे विश्व में विख्यात है। यहाँ तमाम शक्तियाँ जैसे दुर्गा, काली, सरस्वती इत्यादि को शक्ति का स्वरूप तथा स्रोत माना जाता है तथा इनकी पूजा आराधना की जाती है। इतिहास की बात अगर की जाए तो रानी लक्ष्मीबाई, दुर्गा भाभी, वीरांगना झलकारी बाई, पन्ना धाय, बेगम हजरत महल इत्यादि वीरताओं की कहानी सुनी सुनाई जाती हैं। इन्हें वीरता की मिसाल के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, परंतु कभी-कभी ये सोचकर बड़ा अजीब लगता है कि ऐसे गौरवशाली परंपरा वाले महान देश में वर्तमान समाज में स्त्रियों के प्रति जो व्यवहार हो रहा है, क्या यह उचित है? मेरे भाई, समझने की कोशिश कीजिएगा, महिलाओं के साथ घटित होने वाले अपराध अत्यंत निंदनीय होते हैं। विशेष रूप से बलात्कार, सामूहिक बलात्कार, अपहरण इत्यादि घटनाएँ पुलिस की कार्य क्षमता पर प्रश्न चिन्ह लगाती है, जिससे जनसाधारण में न्यायालयों एवं मीडिया के समक्ष पुलिस की प्रतिकूल छवि बनती है। महिलाओं के प्रति अपराध की सूचना के पश्चात पर्याप्त संवेदनशीलता बरतते हुए तथा इस संबंध में समय-समय पर दिए गए न्यायालय के आदेशों एवं विधि के प्रभावी नियमों का पालन करते हुए कार्यवाही की जानी चाहिए, जिससे किसी भी पीड़िता का अनावश्यक उत्पीड़न न हो और उसके सम्मान की रक्षा हो सके। महिलाओं के साथ घटित होने वाले अपराधों में सर्वप्रथम यह आवश्यक है कि बिना विलंब के एफआईआर दर्ज की जाए। दूसरी बात, मैं आपसे एक बात यहाँ पे बताना चाहूँगा, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए एफआईआर का पूर्ण रूप क्या होता है, तो ये होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। इसके लिए प्रत्यक्ष या फिर इसके लिए प्रत्येक थाने पर महिला पुलिस अधिकारी की उपलब्धता अनिवार्य की गई है। थाने में नियुक्त महिला पुलिस अधिकारी का प्रथम दायित्व होगा कि वह पीड़ित महिला एवं उसके परिवार को सांत्वना देकर उन्हें शांत करे। अभियोग के पंजीकरण हेतु सूचना का अभिलेखीकरण महिला पुलिस अधिकारी द्वारा ही किया जाना चाहिए। छेड़खानी एवं बलात्कार के प्रकरणों में विवेचना के दौरान उनका बयान महिला पुलिस द्वारा ही लिया जाना चाहिए। पीड़िता महिला या पीड़ित महिला यदि शारीरिक या मानसिक रूप से विकलांग है तो सूचना का अभिलेखीकरण पीड़िता के घर पर या उसके चयनित स्थान पर अनुवादक या विशिष्ट शिक्षक की उपस्थिति में महिला पुलिस अधिकारी द्वारा किया जाना आवश्यक है। यदि पीड़िता को कानूनी सहायता की आवश्यकता हो अथवा पीड़िता और उसके परिवार ने अपना कोई अधिवक्ता नहीं बुलाया है तो ड्यूटी पर तैनात ऑफिसर का यह दायित्व होगा कि वह विधिक सहायता हेतु तत्काल जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के विधिक सहायकों या अधिवक्ता को बुलाए। लैंगिक अपराध से पीड़ित महिला को कानूनी सहायता उपलब्ध कराने के लिए आवश्यक है कि प्रत्येक थाने पर ऐसे स्वयंसेवी अधिवक्ताओं की एक सूची होनी चाहिए जो महिला संबंधी लैंगिक अपराधों में पीड़िता की मदद करते हैं।
महिला संबंधी अपराधों की सूचना तत्काल क्षेत्राधिकारी को दी जानी चाहिए या दिया जाना आवश्यक है और बलात्कार के प्रकरणों में पीड़ित महिला का बयान न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष भी तत्काल कराया जाना चाहिए। बलात्कार की पीड़िता का बयान उसके आवास पर या उसके द्वारा इच्छित स्थान पर उसके माता-पिता, अभिभावक, नज़दीकी रिश्तेदार या सामाजिक कार्यकर्ता की मौजूदगी में ही लिया जाना चाहिए। लैंगिक अपराध से पीड़ित महिला का बयान लेने के लिए पीड़ित को किसी भी दशा में नोटिस देकर थाना या अन्यत्र किसी स्थान पर नहीं बुलाया जाना चाहिए। फिर देखिए अगला पॉइंट, किसी भी स्थिति में पीड़िता को थाने पर नहीं रखा जाना चाहिए। यदि चिकित्सा की आवश्यकता हो तो उसे चिकित्सालय में भर्ती कराया जाना चाहिए, अन्यथा उसे स्वेच्छा से घर जाने देना चाहिए। महिलाओं के साथ घटित लैंगिक अपराधों, हिंसा एवं दुर्व्यवहार के आदि के प्रकरणों में मीडिया को ब्रीफिंग करते समय महिला के आचरण एवं रहन-सहन, कपड़े पहनने के तरीके एवं उसके या फिर उसके साथी के संबंध में किसी भी प्रकार की अमर्यादित टिप्पणी लैंगिक संवेदनशीलता के विपरीत मानी जाती है। महिलाओं के साथ घटित लैंगिक अपराध, हिंसा व दुर्व्यवहार आदि के प्रकरणों में घटना से संबंधित तथ्यों की पूरी जानकारी करनी चाहिए तथा सत्य एवं प्रमाणित विवरण ही प्रस्तुत किया जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स आपको बताए हैं। अब इस पॉइंट्स से रिलेटेड जो सवाल हैं आपके, जो आपका लैंगिक संवेदनशीलता यानी जेंडर सेंसिटिविटी है, इसके सवाल जो हैं आपके वो मैं कंप्लीट करता हूँ, जो आपके यूपीएसआई, यूपीएएसआई, यूपी पुलिस में पूछे गए सवाल हैं उसको कंप्लीट करते हैं। और पहला सवाल देखते हैं। फर्स्ट सवाल आपके सामने है। सवाल क्या कह रहा है, यूपीएसआई, यूपीएएसआई 2018 में ये सवाल पूछा गया था। सवाल है कि आप निम्नलिखित में से किस कथन से सहमत हैं। आपको पहले कथन पढ़ना है और उसके बाद कथन को ध्यान में रखते हुए उसके सवाल को अच्छे से समझना है। उसके बाद जो आपको सही लगे कानून की दृष्टि से वो आपको चुनना है। बताइए राइट उत्तर क्या होगा। जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया था मानसिक दृढ़ता यानी गाइस कहा जाए जो मैंने आपका मानसिक दृढ़ता पढ़ाया या जो भी टॉपिक मैंने पढ़ाया मेंटल एप्टीट्यूड में, मैंने हर एक क्लास में आपको बताया है कि आप जब भी मेंटल एप्टीट्यूड या मानसिक अभिरुचि के सवाल को कंप्लीट कर रहे हो या उसे हल कर रहे हो तो आपको चारों ऑप्शन पढ़ना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप चारों ऑप्शन पढ़ोगे तभी आप बेहतर की तलाश कर पाओगे। क्योंकि आप एक बात अच्छे से जानते हो कि एग्ज़ाम में बेहतर से बेहतर की तलाश करना होता है, इस वजह से मेरे भाई आपको हर एक ऑप्शन को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। सवाल नंबर एक का पहला ऑप्शन पढ़िए, महिलाएँ कमज़ोर पैदा होती हैं और वह हमेशा ऐसी ही रहेंगी। हम ऐसा कैसे कह सकते हैं कि महिलाएँ कमज़ोर पैदा होती हैं? नहीं कह सकते ना, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए, किसी देश की सुरक्षा को सुरक्षित रखने में महिलाओं की कोई सक्रिय भूमिका नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत है। महिलाएँ और पुरुष समान हैं, इसी प्रकार व्यवहार किया जाना चाहिए, ठीक है। एक बंदूक चलाने की अपेक्षाएँ महिलाएँ खाना बनाने में बेहतर होती हैं, ऐसा भी नहीं कह सकते। राइट उत्तर होगा सी आंसर, महिला और पुरुष समान हैं, इसी प्रकार व्यवहार किया जाना चाहिए, सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर दो, आप घर में अकेले हैं और आपकी भाभी को अचानक प्रसव वेदना शुरू हो गई तो आप क्या करेंगे? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा, बताइए सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा। आप घर में अकेले हैं और आपकी भाभी को अचानक प्रसव वेदना शुरू हो जाती है तो आप क्या करेंगे? परेशान हो जाओगे, सही कदम लेने के बारे में पता नहीं कर पाओगे, भाई ऐसे कैसे कोई कर सकता है, गलत है। बाहर जाकर अपने फैमिली डॉक्टर को बुलाओगे, ऐसा भी नहीं करना है। नज़दीकी अस्पताल में उसे पैदल ले जाओगे, भाई उन्हें प्रसव पीड़ा है तो आप उन्हें पैदल कदापि नहीं ले जा सकते। राइट उत्तर होगा डी आंसर। आपात स्थिति के लिए एंबुलेंस को बुलाओगे, तुरंत एंबुलेंस बुलाओगे, नज़दीकी अस्पताल लेकर जाओगे। राइट उत्तर होगा डी आंसर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर तीन, ये सवाल जो है आपका ये पूछा गया था यूपीएसआई मृतक आश्रित 2016 में पूछा गया था। सवाल नंबर तीन आपके सामने है, निम्नलिखित में से आपकी राय क्या है? महिलाओं को पुरुषों का आदर करना चाहिए, ठीक है। पुरुष को स्त्रियों का आदर करना चाहिए, ठीक है। पुरुषों और स्त्रियों दोनों को एक दूसरे का आदर और सम्मान करना चाहिए, ठीक है। स्त्रियों को अपनी देखरेख स्वयं करनी चाहिए। देखिए अगर इसमें कहा जाए तो सबसे उपयुक्त ऑप्शन आपको जो लग रहा होगा वो लग रहा होगा सी आंसर, पुरुषों एवं स्त्रियों दोनों को एक दूसरे का आदर और सम्मान करना चाहिए। Option number C correct answer आपका हो जाएगा। अब देखिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने। आप रास्ते पर चल रहे हैं, ठीक है, किसी मकान में स्त्री के रोने की आवाज़ सुनाई देती है, अब आप क्या करेंगे? मतलब यह है आप सड़क पर जा रहे हैं और अगर किसी मकान में कोई स्त्री रो रही है और आप जा रहे हैं तो आप क्या करोगे? उस घर तक जाएंगे और पता करेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक तो है, ठीक है, उसे अनदेखा कर देंगे और आगे चले जाएंगे। नहीं भाई, ऐसा नहीं कर सकते। आप ऐसी छोटी मोटी बातों के लिए समय बर्बाद नहीं करना चाहोगे। क्या पता छोटी मोटी बात है या बहुत बड़ी बात है, क्योंकि महिला अगर रो रही है तो कहीं ना कोई कोई बात होगी ज़रूर, ठीक है। आप मुश्किल में पढ़ना चाहोगे, मुश्किल में क्यों पढ़ेंगे, मुश्किल का कोई मतलब ही नहीं है। राइट उत्तर होगा आपका ए आंसर। आप उस घर तक जाएंगे और पता करेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक तो है, ये आपका राइट उत्तर होगा, ए आंसर करेक्ट उत्तर होगा। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर पाँच, स्त्रियों की रक्षा के लिए बनाए गए कानूनों के बारे में आप क्या सोचते हैं? स्त्रियों की रक्षा के लिए बनाए गए कानूनों के बारे में आप क्या सोचते हैं? वह कोई काम के नहीं, ऐसा तो नहीं है। अगर कोई काम का नहीं होता तो बनाए क्यों गए थे, ऐसा तो गलत है। उन्हें सही तरह से लागू करने की आवश्यकता है, फिलहाल अभी तक सही लग रहा है। उनका कोई मूल्य नहीं है, ऐसा तो नहीं कह सकते ना। समय व्यर्थ करते हैं, ये तो बिल्कुल गलत है। राइट उत्तर होगा बी आंसर, उन्हें सही समय से लागू करना चाहिए, सही तरीके से लागू करना चाहिए। राइट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। आप रात की ड्यूटी पर हैं, रास्ते में आप दो महिलाओं को देखते हैं जो दूसरा शो देखकर लौट रही हैं। अब आप क्या करेंगे? उन पर चिल्लाएंगे, अपनी टॉर्च उन्हें देकर उन्हें घर पहुंचाएंगे, उनकी आवश्यकता पर उन्हें मदद देंगे या उन्हें अनदेखा कर देंगे। देखिए यहाँ पे अगर आप देखें तो ए आंसर और डी आंसर तो बिल्कुल कट गया। अपनी टॉर्च उन्हें देकर उन्हें घर तक पहुंचाएंगे और या फिर उनकी आवश्यकता पर उन्हें मदद देंगे। देखो जब आवश्यकता पड़ेगी तब मदद देना उचित होता है। राइट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है। देखिए जो भी सवाल है आपके पूछे गए हैं, मैंने पहले ही बताया यूपीएसआई रैंकर एग्जाम में पूछा गया है। सवाल नंबर सात, लैंगिक असमानता का क्या कारण है? लैंगिक असमानता का क्या कारण है? बताइए राइट उत्तर क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा we answer, सामाजिक कारण है। राइट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, सामाजिक कारण। लैंगिक असमानता का एक सामाजिक कारण है, ऑप्शन बी करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर आठ, भारतीय संविधान के अंतर्गत लिंग असमानता क्या है? बताइए सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। सवाल क्या कह रहा है समझने के बाद आंसर दीजिएगा, जल्दबाजी आपको नहीं करना है, क्योंकि जल्दी का काम शैतान का होता है, ये आप ही नहीं हर कोई जानता है। इस वजह से गाइज जल्दबाजी नहीं करना है, सोचने समझने के बाद परफेक्ट उत्तर देना है। भारतीय संविधान के अंतर्गत लिंग असमानता अनुमन्य है यानी अनुमानित है, या फिर कहा जाए लैंगिक असमानता ये इसकी अनुमति है। नहीं भाई ऐसा तो नहीं है, कोई प्रावधान नहीं है, ये भी गलत है। अगर प्रावधान नहीं है तो ये गाइस टॉपिक ही नहीं होना चाहिए वास्तव में, है ना। राइट उत्तर होगा बी आंसर, निषेधित है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, निषेधित है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन, बीजिंग सम्मेलन का संबंध किससे है? बीजिंग सम्मेलन का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर नाइन, बीजिंग जो है ये चीन की राजधानी है, चीन की कैपिटल है, ये आप जानते ही हैं। राइट उत्तर होगा ए आंसर, महिला सशक्तिकरण से। देखिए बीजिंग सम्मेलन का संबंध महिला सशक्तिकरण से है। राइट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में महिलाओं की स्थिति की सबसे अच्छी दशा किस काल में थी? बताइए राइट उत्तर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में महिलाओं की स्थिति की सबसे अच्छी दशा किस काल में थी? बताइए सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा। मेरे भाई समझने की कोशिश कीजिएगा, परफेक्ट उत्तर का आप चयन करिए और राइट उत्तर यहाँ पे बताइए। देखिए समझने की कोशिश करिए, सही आंसर जो हो जाएगा आपका यहाँ पे ये हो जाएगा वैदिक काल में। करेक्ट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर। देखिए भारत में महिलाओं की स्थिति की सबसे अच्छी दशा किस काल में थी ये बताया जा रहा है। राइट उत्तर होगा वैदिक काल। मेरे प्यारे भाई वैदिक काल जो है दो प्रकार के थे, पूर्व वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल। देखिए पूर्व वैदिक काल की बात की जाए तो पूर्व वैदिक काल में महिलाओं की दशा जो है ये उत्तर वैदिक काल के हिसाब से ज़्यादा थी, लेकिन फिर भी आज के मुकाबले के हिसाब से देखा जाए तो चाहे पूर्व वैदिक काल को कहो चाहे उत्तर वैदिक काल को कहो, लेकिन महिलाओं की दशा जो है वैदिक काल में आज के समय के हिसाब से बहुत बेहतर थी। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर इलेवन, महिलाओं की गिरफ्तारी की जा सकती है। कहने का मतलब है महिलाओं को कब गिरफ्तार किया जा सकता है? महिला पुलिस द्वारा, ये तो बात सही है। सूर्योदय के बाद एवं सूर्यास्त के पूर्व, अब देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, कहने का मतलब यह है सूर्योदय के बाद यानी कि सूर्य उदय होने के बाद और सूर्यास्त के पूर्व यानी सूर्य अस्त होने के पहले, कहने का मतलब यह है कि दिन में ही, है ना, बिल्कुल बात सही है, कभी भी ये तो गलत है। तो राइट उत्तर होगा ए और बी, महिला के द्वारा पहली बात, दूसरी बात सूर्योदय के बाद और सूर्यास्त से पहले महिलाओं की गिरफ्तारी की जा सकती है। रात में कभी भी कोई महिला गिरफ्तार नहीं की जा सकती, चाहे वो महिला पुलिस कर रही हो या कोई अन्य कर रहा हो, लेकिन वो महिला जो है वो रात में गिरफ्तार नहीं की जा सकती, ये नियम है, संविधान में लिखा गया है। तो राइट उत्तर होगा D answer, A and B दोनों। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है, महिला सशक्तिकरण के लिए केंद्र सरकार ने बच्चियों के भविष्य के लिए कौन सी योजना बनाई? राइट उत्तर यहाँ पे क्या उत्तर हो जाए? महिला सशक्तिकरण के लिए केंद्र सरकार ने बच्चियों के भविष्य के लिए कौन सी योजना शुरू की? राइट उत्तर हो जाएगा आपका, देखिए बालिका समृद्धि योजना, या फिर कहा जाए कन्या समृद्धि योजना, या फिर कहा जाए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। ये सभी योजनाएं जो हैं ये भारत सरकार द्वारा बच्चियों के भविष्य के लिए शुरू की गई। राइट उत्तर हो जाएगा D answer, B and C दोनों। अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेरह है। सवाल कह रहा है कि कन्या कन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत बच्चियों के किस उम्र तक खाता खुलवाया जा सकता है? कहने का मतलब है कन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत जो लड़कियां हैं, बच्चियां हैं या जो फीमेल हैं, उनकी जो उम्र है वो कितनी होनी चाहिए खाता खुलवाने के लिए? गाइस राइट आंसर होगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस वर्ष तक। करेक्ट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर चौदह है, लैंगिक संवेदनशीलता का संबंध किससे है? स्त्रियों के प्रति व्यवहार, पुरुषों के प्रति व्यवहार, पुलिस के प्रति व्यवहार या राजनेता के प्रति व्यवहार। देखिए लैंगिक संवेदनशीलता का जो संबंध है ये है स्त्रियों के प्रति व्यवहार। राइट उत्तर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा option number A correct answer हो जाएगा। अगला है कि लैंगिक संवेदनशीलता के मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र ने कब विचार किया? लैंगिक संवेदनशीलता के मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र ने कब विचार किया? राइट उत्तर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ए आंसर 1993 यानी उन्नीस सौ तिरानवे में। करेक्ट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। लैंगिक संवेदनशीलता को किस स्तर की शिक्षा से जोड़ना जरूरी है? लैंगिक संवेदनशीलता को किस स्तर की शिक्षा से जोड़ना जरूरी है? सही उत्तर हो जाएगा आपका यहाँ पे, ये हो जाएगा ए आंसर प्रारंभिक शिक्षा से। करेक्ट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रारंभिक शिक्षा।
अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्रह, यौन उत्पीड़न रोकने के लिए पुलिस को कैसा तरीका अपनाना चाहिए? यानी यौन उत्पीड़न को रोकने के लिए पुलिस को कैसा तरीका अपनाना चाहिए, ये आपको बताना है। सख्त, मर्यादित, अमर्यादित या निरंकुश। देखो सख्त तरीका तो बिल्कुल नहीं अपनाया जा सकता और अमर्यादित तो बिल्कुल नहीं अपनाया जा सकता, क्योंकि कोई भी काम आपको करना है तो आप मर्यादा में रहकर ही करेंगे और निरंकुश तो होगा नहीं। राइट उत्तर होगा आपका दिया गया ऑप्शन we मर्यादित। अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, बताइए राइट उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, दिनों दिन महिला पुलिस की आवश्यकता क्यों बढ़ती जा रही है? महिला अपराधियों से निपटने के लिए, ठीक है, महिलाओं से छेड़छाड़, बलात्कार, महिलाओं का यौन शोषण, घरेलू हिंसा आदि मामलों में महिला पुलिस अधिक उपयुक्त है। राइट उत्तर होगा वी आंसर आपका। नहीं वी नहीं, आगे और है। देखिए महिला पुलिस महिलाओं की समस्या को बेहतर समझ सकती है, ये भी तो सही है। हाँ डी आंसर राइट होगा, क्योंकि इसमें सभी कारण है। महिला अपराधी से निपटने के लिए भी भाई महिलाओं की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अलावा जो बलात्कार हैं, जो छेड़छाड़ है, या फिर कहा जाए जो महिलाओं के साथ यौन शोषण हो रहा है, इसके संबंध में भी महिलाएँ सबसे ज़्यादा उपयुक्त समझी जाती हैं। या फिर कहा जाए महिला पुलिस जो है महिलाओं की समस्या को भी बेहतर समझ सकती हैं। तो मतलब यहाँ पे सभी ऑप्शन राइट होगा, है ना। तो राइट क्या हो जाएगा, डी आंसर राइट होगा। उपरोक्त सभी कारणों के कारण महिला पुलिस की बल की आवश्यकता ज़्यादा हो रही है। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपके सामने, निम्नलिखित में से महिला पुलिस के क्या कार्य हैं या महिला पुलिस से क्या कार्य किए जाते हैं या लिए जाते हैं? बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। महिला पुलिस के द्वारा क्या-क्या कार्य किए जाते हैं? महिला अपराधी की निगरानी और उसे लॉकअप में रखना, ठीक है। महिला अपराधी की गिरफ्तारी व उससे पूछताछ करके उसे सलाह देना, ये भी सही है। महिला थाने में पारिवारिक विवादों को सुलझाना व उनके बीच मध्यस्थता स्थापित करना, ये भी सही है। तो मतलब दिया गया ऑप्शन डी उपरोक्त सभी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर बीस, सवाल है कि निम्नलिखित में से महिलाओं की नियुक्ति किस पुलिस सेवा में की जा सकती है? बताइए महिलाओं की नियुक्ति किस पुलिस सेवा में की जा सकती है? बीएसएफ में यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, या फिर कहा जाए सीमा सुरक्षा बल में। बिल्कुल भाई सीमा सुरक्षा बल में भी गर्ल्स को अनुमति है। सीआरपीएफ यानी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स या फिर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, इसमें भी महिलाओं को अधिकार है वो अपनी सेवा देने का, ये भी है। भारतीय पुलिस सेवा इंडियन पुलिस सर्विस यानी कि आईपीएस में, इसमें भी महिलाएं जा सकती हैं। तो राइट उत्तर होगा डी आंसर उपरोक्त सभी।
अगला कि निम्नलिखित में से महिलाओं के लिए पुलिस में साहस व चुनौती वाला पद कौन सा है? सवाल है कि निम्नलिखित में से महिलाओं के लिए पुलिस में साहस व चुनौती वाला पद इसमें कौन सा है? इसका उत्तर आप बताएंगे, राइट उत्तर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय सुरक्षा guard, national security guard. Correct answer हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल आपके सामने, महिलाओं की दशा सुधारने के लिए किस तरह के कानून बनाए गए हैं? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। महिलाओं की दशा सुधारने के लिए किस तरह के कानून बनाए गए हैं? व्यक्तिगत कानून गलत, क्योंकि व्यक्तिगत कानून कोई कानून नहीं होता। व्यक्तिगत मतलब ये होता है कि अपने स्वयं हित के लिए नहीं। श्रम कानून ये भी नहीं है, सामाजिक आर्थिक कानून ये भी नहीं है। राइट उत्तर होगा ये होगा we answer, आपराधिक कानून। करेक्ट आंसर हो जाएगा we answer. निम्नलिखित में से लैंगिक संवेदनशीलता या लैंगिक समानता का संबंध भारतीय संविधान में कहाँ संबंधित है? कहने का मतलब है कि भारत के संविधान में कहाँ पे लैंगिक समानता का संबंध या सिद्धांत इसका दिया गया है? संविधान की उद्देशिका में बिल्कुल भाई, अनुच्छेद चौदह पंद्रह सोलह में ये भी सही है, और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यानी डीपीएसपी इसमें भी। तो राइट उत्तर हो जाएगा आपका दिया गया option D, all of these या फिर उपरोक्त सभी में। अगला सवाल आपके सामने, निम्न में से कन्या भ्रूण हत्या के अपराध की रोकथाम के लिए सबसे ठोस उपाय इसमें कौन सा है? कहने का मतलब यह है कि कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए सबसे ठोस और सबसे बढ़िया उपाय कौन सा है? कन्या भ्रूण हत्या वह हत्याएं होती हैं, जैसे गाइस कहा जाए कि जब महिलाएं गर्भवती होती हैं तो वो अपना जब अल्ट्रासाउंड करवाती हैं तो अल्ट्रासाउंड में अगर खुदा न खास्ता पता चल जाता है कि उनके गर्भ में पल रही बच्ची है या फिर जो जेंडर है वो फीमेल का है, तो वो कन्या भ्रूण हत्या करवा देती हैं, यानी वो भ्रूण में ही उनको मरवा देती हैं। तो इसको रोकने के लिए, कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए सबसे ठोस उपाय क्या है? प्रचार माध्यमों द्वारा पूरे देश की जनता को जागरूक और शिक्षित बनाना, ये कोई ठोस माध्यम नहीं है, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में क्या कहा गया है, सबसे ठोस उपाय होना चाहिए। चेतावनी देना कि कन्याओं का अनुपात लड़कों की तुलना में काफ़ी कम होने के क्या दुष्परिणाम होंगे, ये भी नहीं है। भ्रूण परीक्षण को अजमानतीय अपराध बनाना और चिकित्सा को मेडिकल प्रैक्टिस से वंचित करना, ये भी गलत है। कन्या भ्रूण हत्या के दोषियों को आजीवन कारावास का दंड देना सबसे बेहतरीन और सबसे कठोर उपाय यही है कि अगर कोई भी कन्या भ्रूण हत्या करवाता है तो उसे आजीवन कारावास का कठोर दंड दिया जाए। साथ में हमारे हिसाब से उसके प्रति करोड़ रुपए का जुर्माना होना ही चाहिए। ये गाइस कम से कम होना ही चाहिए, जैसे पेपर लीक के मामले में बनाया गया है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 25 है, महिलाओं को घरेलू हिंसा से संरक्षण अधिनियम किस सन में पारित किया गया? महिलाओं को घरेलू हिंसा से संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया? वर्ष 2005।
पाँच में राइट उत्तर होगा आपका दिया गया ऑप्शन डी। अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, ये वही सवाल है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि घरेलू हिंसा में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? घरेलू हिंसा में क्या शामिल नहीं है? ऐसा कार्य जिससे महिला के शारीरिक स्वास्थ्य को खतरा हो, ये तो घरेलू हिंसा में शामिल है। ऐसा कार्य जिससे महिला के मानसिक स्वास्थ्य को क्षति हो, ये भी घरेलू कार्य में शामिल है, घरेलू हिंसा में शामिल है। और दहेज की मांग के कारण महिला का उत्पीड़न, यानी महिला को उत्पीड़ित करना उनकी दहेज के लिए, ये भी घरेलू हिंसा में आता है। जबकि थकाने वाला आर्थिक घरेलू कार्य ये कोई भी घरेलू हिंसा नहीं है भाई। थकाने वाले आर्थिक घरेलू कार्य, जैसे कहा जाए घर में पोछा लगाना, झाड़ू लगाना, ये जो है कोई घरेलू हिंसा थोड़ी है। तो यही आपका राइट उत्तर हो जाएगा, डी आंसर इसमें शामिल नहीं है। घरेलू हिंसा में निम्नलिखित में से क्या क्या शामिल है? अब आपको ये बताना है कि इसमें से घरेलू हिंसा में क्या शामिल है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। भाई वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिला करे। घरेलू हिंसा में क्या क्या शामिल है ये आपको बताना है। परफेक्ट उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। महिला पर चरित्रहीन होने का आरोप लगाना बिल्कुल है, ये तो घरेलू हिंसा है ही। बेटे को जन्म न देने के कारण महिला को अपमानित करना, मतलब कहते हैं ना कि केवल और केवल लड़की ही पैदा हो रही है, लड़के क्यों नहीं पैदा हो रहे, यानी लड़के ना पैदा होने के कारण या फिर लड़का या फिर कहा गैस कहा जाए कि लड़का ना पैदा होने के कारण उन्हें अपमानित करना, ये भी घरेलू हिंसा में आता है। महिला को या उसके बच्चे को जान से जन जान से मार देने की धमकी देना, ये भी घरेलू हिंसा में आता है। दिया गया ऑप्शन डी, ये सभी करेक्ट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि घरेलू हिंसा से संबंधित रिपोर्ट मिलने पर एक पुलिस अधिकारी का कर्तव्य है कि वह महिला को सूचित करे कि उसे आर्थिक सहायता दिलाई जाएगी, कि उसका अधिकार है कि वह प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर सकती है, कि उसके अलग रहने का आदेश दिया जाए, या फिर वह अपने प्रार्थना पत्र में उपरोक्त आदेशों की प्रार्थना कर सकती है। तो राइट उत्तर हो जाएगा आपका दिया गया ऑप्शन नंबर डी ही राइट होगा। उपरोक्त सभी, यानी उसे आर्थिक सहायता भी दिलाई जाए, इसकी भी प्रार्थना कर सकती है, उसका अधिकार है कि प्रार्थना पत्र भी प्रस्तुत कर पाए, ये भी उसको गाइस कहा जा सकता है, और अलग रहने के भी आदेश दिए जा सकते हैं। तो राइट उत्तर हो जाएगा डी आंसर, इसमें से सभी डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सवाल कह रहा है पुलिस को लैंगिक संवेदनशीलता का पालन करते हुए क्या ध्यान रखना चाहिए? बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। लिंग के आधार पर रिपोर्ट दर्ज करनी चाहिए, या लैंगिक आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए, या स्त्रियों को अनसुना कर देना चाहिए। देखिए लिंग के आधार पर रिपोर्ट दर्ज करना ये गलत है, क्योंकि अगर कहा जाए तो लिंग के आधार पे मतलब अगर कहा जाए मेल हैं तो उनकी ज़्यादा सुना जाए, फीमेल है उनकी कम सुना जाए, नहीं, ऐसा नहीं कहा जा सकता। लैंगिक के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मेरे भाई वही आंसर राइट आंसर हो जाएगा, लैंगिक के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए।
अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर तीस है, पड़ोस के लोग आकर बताते हैं कि उनके बगल वाले घर में जो नई बहू आई है उसे ससुराल के लोग बहुत तंग कर रहे हैं। इस सूचना पर आप क्या करेंगे? कहने का मतलब यह है कि आपके पड़ोस में किसी की भाई नई नई शादी हुई है और उसको एक नई नई बहू मिली है और उस बहू के घर वाले जो हैं या फिर उसके जो ससुराल वाले के लोग हैं वो उस बहू को परेशान कर रहे हैं। अब आप क्या करोगे? टी, टीका टिप्पणी कर कि तुम्हारी कौन लगती है, भगा देंगे। मतलब अरे भाई वो जो भी करें तुम्हारी क्या लगती है, आप भगा दोगे? नहीं भाई, ऐसा तो नहीं कर सकते ना। उनको कहेंगे कि आप लोगों को जो ठीक लगे करिए, पुलिस ऐसे मामलों में टांग नहीं अड़ाती, ऐसा तो नहीं कह सकते ना। उन लोगों से काम करने के एवज में पैसे की मांग करेंगे, मतलब कि आप अगर गलत काम कर रहे हो तो आप हमें पैसे दीजिए वरना हम बता देंगे, तो ये भी नहीं कह सकते। तो राइट उत्तर डी ही आपका होगा कि लड़की के ससुराल वालों को समाज के लोगों के साथ मिलकर समझाएंगे तथा कड़ी कानूनी कार्यवाही करने का भी हवाला देंगे तथा बीच-बीच में जाकर उनकी स्थिति का भी निगरानी रखेंगे, उनकी स्थिति पर भी निगरानी रखेंगे। तो डी आंसर आपका हमारे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। अगला है कि बलात्कार से पीड़ित महिला थाने पर आती है, उसके साथ आप किस तरीके के व्यवहार करेंगे? मतलब यह है कि आप एक पुलिस वाले हैं और आपके थाने क्षेत्र में कोई एक बलात्कार से पीड़ित महिला आती है और आपसे रिपोर्ट लिखवाने आती है। अब आप क्या करेंगे? उसे डांट डपट कर भगा देंगे? नहीं भाई, उसे डांट फटकार कर नहीं भगा सकते। सहानुभूति का व्यवहार कर उसे थाना प्रभारी या अन्य पदाधिकारी से मिलाएंगे। वही आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि कुछ लड़कियां स्कूल जा रही हैं, रास्ते में कुछ मनचले लड़के उन्हें देखकर सीटी बजाते हैं और अपशब्द बोल रहे हैं, आप वहीं से गुजर भी रहे हैं, अब आप क्या करेंगे? उन लड़कों को डांटेंगे तथा लड़कियों को स्कॉर्ट पर कुछ दूर तक पहुंचा देंगे एवं थाने को सूचित करेंगे। सबसे परफेक्ट उत्तर यही लग रहा है। अगला देख लेते हैं, लड़कियों से कहेंगे कि तुम रास्ता बदल कर चली जाओ, ऐसा नहीं है। सारी घटना देखते हुए भी अनदेखी कर चले जाएंगे, नहीं। उन मनचले लड़कों को पकड़कर थाने में, थाने में सुपुर्द कर देंगे, ऐसा बाद में करेंगे क्योंकि पहले लड़कियों की जिम्मेदारी है। तो राइट उत्तर ए आपका होगा, उन लड़कों को डांटेंगे, लड़कियों को स्कॉर्ट पर कुछ दूर तक पहुंचा देंगे और थाने में सूचित करेंगे। तो ए आंसर आपका परफेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है कि अगर कोई महिला अकेले आपके पास कोई शिकायत लेकर आती है तो आप उसे या उससे क्या संबोधित करके बात करेंगे? समझने की कोशिश कीजिएगा, सवाल आपसे क्या कह रहा है। अगर कोई महिला आपके पास आकर शिकायत करती है तो आप उसे क्या कहोगे? मतलब उसे तुम कहकर संबोधित करोगे? नहीं। उसे हंसी मजाक उससे करोगे? नहीं भाई। उम्र के अनुसार माताजी बहन जी संबोधन करके शिष्टता से बात करेंगे कि क्या परेशानी है। बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी कि उसकी उम्र के अनुसार उसे हम संबोधित करेंगे। अगर उम्र ज़्यादा है तो माता जी, नहीं ज़्यादा है तो बहन जी, जो भी है ऑप्शन सी राइट होगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, आप यदि आपके थाने में कोई महिला बलात्कार की सूचना लेकर आई तो आप क्या कदम उठाएंगे बताइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? महिला को उसकी गलती का एहसास कराएंगे कि मतलब आपकी ही गलती है, आपकी वजह से ऐसा काम हुआ है, नहीं। उसे कहेंगे कि पूरी कहानी बताओ और वापस जाने को कहेंगे, मतलब पूरी कहानी सुनेंगे भी और कहेंगे वापस जाओ, ऐसा तो बिल्कुल नहीं कर सकते। बड़े अधिकारी के आने तक का इंतजार करेंगे। भाई अगर वो आई है, अगर वो पीड़ित है तो बड़े अधिकारी का इंतजार हम तभी करेंगे जब उसके साथ हम कोई सहानुभूति वाला काम कर दें। तो राइट क्या होगा? डी आंसर, उसे सहानुभूति पूर्वक बैठाकर तुरंत थाना प्रभारी से मिलाने का कार्य करेंगे। राइट उत्तर हो जाएगा आपका डी आंसर, करेक्ट परफेक्ट, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो। प्यारे भाई अगर आप इस अपने परिवार के पुराने सदस्य हैं तो आपको इसके बारे में पता होगा, अदरवाइज अगर आप नए हैं तो एक बार आप सुन लीजिए। UP police constable re exam को ध्यान में रखते हुए एक रामबाण ई बुक लाई गई है जिसमें GK, UP GK, Hindi, math, reasoning के सभी क्वेश्चंस आपको बेस्ट ट्रिक के साथ और बेस्ट ओरिएंटेड क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के साथ। खास बात तो ये है कि ई बुक जो है इमेज कलरफुल के साथ पूरे चार सौ अट्ठारह पेज की है। दूसरी खास बात यह है कि अगर आप इसे एक बार अच्छे से और मन लगा करके पढ़ लेते हो तो फिर आपको किसी के भी कोई कोर्स की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर है ज़रूरत तो केवल और केवल एक बार अच्छे से और दिल दिमाग से पढ़ने की। मेरे प्यारे भाई पूरे चार सौ अट्ठारह पेज की है, इमेज कलरफुल के साथ है, पूरे टॉपिक को अच्छे से कवर करते हुए सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के साथ आपको मात्र उनतालीस रुपये की मिल रही है। दाम तो इसका नाइन्टी नाइन है लेकिन अभी उनतालीस की मिल रही है। लेना है अगर आपको तो इस दिए गए नंबर, नंबर है eight nine four eight double six seven six five two, नवासी अड़तालीस छियासठ छिहत्तर बावन, इस पर आपको व्हाट्सएप करना है। यहाँ से आपको ये बुक मिल जाएगी। डेमो पेज देखना है तो इसी नंबर पर व्हाट्सएप करके डेमो पेज देख लीजिएगा, और अगर आपको इसके ई बुक को लेना है तो इसी नंबर पर आप व्हाट्सएप करके इस ई बुक को ले भी सकते हैं। गाइस लेना ना लेना बात की बात है, लेकिन आप मैसेज करके इसके पेज को जरूर देख लेना। और गाइस अगर आप देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कितनी बेहतरीन तरीके से, कितने लाजवाब कंटेंट के साथ आपके लिए सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट का फ़ायदा देते हुए बेहतरीन ई बुक लाई गई है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर पैंतीस, आपके थाना क्षेत्र में लड़कियों से छेड़खानी की सूचना बार-बार मिलने पर आप क्या कार्रवाई करेंगे बताइए। जैसे मतलब कि आप अगर अपने थाने क्षेत्र में तैनात हैं और अपने थाने क्षेत्र के अंतर्गत जो भी आपके थाने के अंतर्गत क्षेत्र आते हैं उस क्षेत्र में लड़कियों से छेड़खानी की सूचना बार-बार मिल रही है तो आप क्या करेंगे? अपना पल्ला झाड़ लेंगे, कोई कदम नहीं उठाएंगे? भाई ऐसा तो कभी कदापि नहीं कर सकते, है ना। तब तक इंतज़ार करेंगे जब तक कोई लिखित शिकायत ना आए। अब लिखित शिकायत की क्या ज़रूरत है, जब सूचना मिल गई है कि लड़कियों के साथ छेड़खानी हो रही है तब इसमें लिखित सूचना की क्या ज़रूरत है, ये भी गलत है। लड़कियों पर घर से बाहर न निकलने का दबाव बनाएंगे, ये तो गाइस लैंगिक संवेदनशीलता के खिलाफ हो जाएगा, ये तो बिल्कुल गलत है। राइट उत्तर हो जाएगा डी आंसर। आप पता लगाएंगे कि छेड़छाड़ किसके साथ हुई है तथा घर वालों की मदद से उस आरोपी को पकड़कर उचित कार्यवाही करेंगे, और अगर उचित कार्यवाही करने में अपने आप को सफल सिद्ध होते हो तो फिर ऐसी घटनाएं दिन प्रतिदिन कम होती चली जाएंगी। तो डी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल, यदि किसी महिला को गिरफ्तार करना हो तो तुरंत जाकर गिरफ्तार कर लेंगे, बिल्कुल गलत है। महिला पुलिस द्वारा ही गिरफ्तार होनी चाहिए, बिल्कुल राइट है, बी आंसर राइट हो जाएगा। अगर किसी महिला को गिरफ्तार करना है तो उसे महिला पुलिस के द्वारा ही यानी लेडीज कांस्टेबल के द्वारा ही उसे गिरफ्तार किया जा सकता है। वी आंसर आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगला सवाल, पुलिसकर्मी का पीड़ित महिला के साथ कैसा व्यवहार होना चाहिए? भेदभावपूर्ण गलत, विनम्रतापूर्ण ये भी गलत, अनुशासित ये भी गलत, सहयोग एवं सहानुभूतिपूर्ण राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे डी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर थर्टी एट है, पीड़ित महिला यदि मानसिक या शारीरिक रूप से विकलांग है तो सूचना को अभिलिखित किया जाना चाहिए पीड़ित के घर या उसके चयनित स्थान, अनुवादक या विशिष्ट शिक्षक की उपस्थिति में या महिला पुलिस अधिकारी द्वारा। राइट हो जाएगा डी आंसर इसमें से सभी। अगला है कि छेड़खानी एवं बलात्कार के मामलों में विवेचना के दौरान पीड़िता का बयान लेना चाहिए किसी भी पुलिस अधिकारी द्वारा या केवल महिला पुलिस अधिकारी द्वारा। राइट होगा बी आंसर आपका, केवल और केवल महिला पुलिस अधिकारी द्वारा किसी भी पीड़ित या फिर किसी भी छेड़खानी या बलात्कार वाली महिलाओं की जो सूचना है उसे केवल और केवल महिला पुलिस अधिकारी द्वारा ही उसकी विवेचना की जानी चाहिए। राइट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि यदि पीड़िता को कानूनी सहायता की आवश्यकता है तो ड्यूटी पर तैनात पुलिस अफसर का दायित्व होगा। तत्काल विधिक सेवा प्राधिकरण के विधिक सहायकों या अधिवक्ता को बुलाएं, पीड़िता को स्वयं अपना अधिवक्ता नियुक्त करने के लिए दबाव बनाएं या कानूनी सहायता उपलब्ध कराने के संबंध में उदासीन है नहीं। राइट होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, तत्काल विधिक सेवा प्राधिकरण के विधिक सहायकों एवं अधिवक्ताओं को बुलाएं। राइट होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, महिलाओं के साथ घटित लैंगिक अपराधों, हिंसा या दुर्व्यवहार आदि के प्रसंस्करणों में मीडिया ब्रीफिंग करते समय किन बातों को ध्यान रखना आवश्यक है? राइट आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी वन नंबर ऑप्शन पढ़िए, महिलाओं के आचरण, रहन सहन एवं कपड़े पहनने आदि पर अमर्यादित टिप्पणी ना की जाए, बिल्कुल सही है। महिलाओं के आचरण एवं साथी के आदि के संबंध में अमर्यादित टिप्पणी ना की जाए, ये भी सही है। घटना के संबंध में तथ्यों की पूरी जानकारी कर सत्य एवं प्रमाणित विवरण ही प्रस्तुत किया जाए, ये भी सही है। डी आंसर राइट होगा उपरोक्त सभी। अगला सवाल है कि लैंगिक अपराधों के विरुद्ध प्रभावी कार्यवाही के लिए क्या आवश्यक है? लैंगिक अपराधों के विरुद्ध प्रभावी कार्यवाही के लिए क्या आवश्यक है? महिलाओं के आवागमन के स्थानों पर यथासंभव महिला पुलिस पिकेट की नियुक्ति, बिल्कुल। अति व्यस्ततम स्थानों पर सादे कपड़ों में महिला पुलिस एवं सामान्य पुलिसकर्मियों की नियुक्ति और महिला पुलिस थाना का स्थापना। राइट होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, इसमें ऐसे सभी ऑप्शन डी राइट होगा। सो गाइस यहाँ पे मैंने आपके 42 सवाल जो हैं लैंगिक संवेदनशीलता यानी जेंडर सेंसिटिविटी के कंप्लीट कर लिया है। और आज का ये जो अपने टॉपिक रहा है ये मेंटल एप्टीट्यूड या मानसिक अभिरुचि का लास्ट टॉपिक रहा है। और I hope आज की हमारी मेहनत आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन मिला करे। बाकी कहीं कोई डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपना डाउट शेयर कर सकते हैं। कोई भी डाउट है आप गाइस अपना कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज की मेहनत कैसी लगी अपना फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा। अच्छी लगी तो आप लाइक करोगे ही, मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि गाइस आप लाइक किए बिना नहीं जाते हो, मुझे पूरा पता है। तो अगर आपको अच्छी लगी तो आप लाइक करोगे ही, बात खत्म।
और अगर गाइज आप चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ये गाइज मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि जो क्लास है नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, उसके बारे में जानकारी आपको मिलती रहे। तो आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में जितना ही मिलते हैं इसके बाद एक नई बेहतरीन वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराती रहिए, जी जान शिद्दत के साथ पढ़ाई करते रहिए। पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, ठीक है भैया। तो मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।